जी प्रोग्राम ब्रेकिंग बारियर्स में मैं हूँ आपकी होस्ट आलिया आलिया शॉफिशल यूट्यूब चैनल पर आप सब को वल्कम करती हूँ मूदी इस अन्स्टॉपेबल ये मैं नहीं कह रही ये कहना है न्यूजवीक का यूजवीक ने भारती वजीरियाजम नरेंदर मूदी साहब का एक ऐसा इंटर्व्यू कर डाला है जिसने तहल का मचा दिया है और न्यूजवीक का टाइटल सिर्फ ये नहीं है कि मूदी इस अन्स्टॉपेबल बलके न्यूजवीक का कम्प्लीट टाइटल है नरेंदर मूदी and the Unstoppable Rise of India यानि नरेंदर मूदी and the Unstoppable Rise of India ये टाइटल है न्यूजवीक के इंटर्व्यू का 90 मिनट्स का ये इंटर्व्यू जो के भारती वजीरियाजम नरेंदर मूदी साहब ने अपनी रेजिदेंस पर न्यूजवीक के ना सिर्व CEO वहाँ पर मौझूद थे बलके इसके साथ इंटर्व्यू करने के लिए भी वहाँ पर उनके रेपोर्टर्स मौझूद थे ये इंटर्व्यू एक बहुत ही एहम इंटर्व्यू इसलिए है कि ऐसा लगता है मेरा ये कहना है कि ये भारती वजीरियाजम नरेंदर मुदी साहब का मास्टर्स ट्रोक है मास्टर्स ट्रोक इसलिए है कि नई हकोमत आने में कुछ दिन election के नस्दीग नरेंदर मूदी साब election में जा रही है एंटर हो रहे हैं और अगली हकूमत उनके आने के bright chances तो उन्होंने दुनिया को ये बताया है कि भारत में जो नई हकूमत आ रही है जो नया प्राइम मिनिस्टर आ रहा है वो दुनिया के मुतालिक क्या खयाल रखता है उन्होंने ना सिर्फ इंडिया पाकिस्तान बलके पूरी वर्ल्ड के लिए peace का message दिया है इंडिया के ओपर खुसूसी जो इंडिया ने बात की है पाकिस्तान के ओपर उन्होंने बात की है और इंडिया पर बकाइदा बात की है और इसी के साथ quad पर बात की है अपने elections पर ब इंडिया की तरक्की पर बात की है, वन बाई वन ये पॉइंट्स हम आपके सामने रखते हैं, देखिए, जो मैं ये कह रही हूं, कि ये मास्टर स्टोक है वो इसलिए है, जो इसका इंपक्ट है, आप देखिए न, कि न्यूज वीक को एक ऐसा इंटर्व्यू देना और उसके इस टाइटल पर, नरेंदर मूदी साथ की तस्वीर, फुल टाइटल पर उनकी पच्चराना, उनका एमेज और साथ में अनस्टॉपेबल लिखना इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है, कि उन्होंने दुनिया को ये बताया है, कि मुझे रोक नहीं सकते, I am unstoppable for the rise of India, and rise of India is also unstoppable, ये उनका कहना है, और साथ में जब उन्होंने बात ही सारी peace की किये, तो इसका मतलब है, कि इसका impact क्या है, कि भाई, कोई फिकर की बात नहीं है, इंडिया में जो नई हकूमत आ रही है, जो नई गामेट आ रही है, उसमें जो नया prime minister है, उनका, वो peace की बात करता है, औ हमें तो किसी के साथ कोई जगडानी चाहिए, अचा, अब ये इस सिनारियो में ज्यादा एहम इसलिए है, कि इस से पहले हमने देखा, कि पाकिस्तान और इंडिया के भी जो कुछ चलता रहा, और उसमें बहुत सारी बाते हैं, जिसके ओपर जो है, वो पाकिस्तान के ओपर जो एक बड़ा लीडर होता है, वो जिस तरीके सा बात करता है, उन्होंने इस इंटर्व्यू में वह बात किये है पाकिस्तान की बास से पाकिस्तान की हवाले से उन्होंने क्या कहा है फिर हम इसके पर जो है जितने भी पॉइंट से उसके पर मेरी तो कोशिश है ही होगी कि मैं तमाम पॉइंट्स पर यह बात करूँ और इसमें जैसे मैंने आपको कहा नाइटी मिनट्स कनवर्सेशन अट इस ओफिशल रेजिदेंस विद न्यूजवीक प्रेजिदेंट एंड सी ओ देव ग्लोबल एडिटर इंचीफ नैंसी कूपर और एडिटोरियल डिरेक्टर एजिया दानिश मंजूर भत यह वहाँ पर मौजूद थे उनके साथ उन्होंने यह गुफटगू फरमाई है लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान पर उन्होंने क्या कहा है उन्होंने कहा है कि यह बड़ा एहम है कि भारत हमेशा यह चाहता है कि रीजन में पीस रहे और प्रॉस्पेरिटी रहे जितने भी कंट्रीज हैं उनके साथ तो पाकिस्तान के पर उन्होंने कहा है कि हम तो पीस और स्क्यूरिटी की बात करते हैं सबसे एहम मैसेज तो यह है कि उन्होंने का नई भाई कोई लड़ाई जगड़ा ने कोई डिस्प्यूट नहीं हम तो ऐसा चाहते नहीं हम तो पीस और स्क्यूरिटी चाहते हैं पाकिस्तान के साथ और साथ में यह कहना कि प्रॉस्पेरिटी यानि कि स्टेबिलिटी भी होनी चाहिए लेकिन जो situation है वो तो आप जानते हैं पाकिस्तान के अदर अच्छा इसके अंदर फिर उनका ये कहना एक सबसे एहम पॉइंट इसके अंदर ये है कि उन्होंने कहा कि atmosphere free from terror and violence कि हमें दैशत कर दी नहीं चाहिए ये peace and security की बात को जो है वो वेलकम किया जाएगा या किया जाना चाहिए और कहना चाहिए जनाब बिल्कुल हम भी यही चाहते हैं और हम तो बलके ये मौके से पादा उठाएए कि ये देखिए अब उन्होंने ये कह दिया है तो इस पर पाकिस्तान अगर पाकिस्तान भी master stroke खेले तो वह ये कर सकता है कि ठीक हम trade के लिए तयार है आपने security और peace की बात की आईए हाथ बढ़ाते हैं और हम trade तयार हैं तो आईए हमारे सब trade की दिये लेकिन आपको पता है क कि ये वहाँ पे तो master stroke खेलने के लिए है कौन कहलेगा master stroke और क्या है इस master stroke खेलने के लिए आपको जो ego है आना है वो पीछे रखना पड़ती है और आपको एक बड़े पन का मुझारा करना पड़ता है जैसे के नरेंदर मूदी साहब ने किया है अच्छा अब इसमें एक अ यह तफसील यह गुफ-टुग फर्माई है उस पह उन्होंने कहा है कि जो चाइना और इंडिया है उसकी जो हमारा बिलिफ यह है कि दोनों चाइना और इंडिया की स्कुरिटी सिर फिर इंडिया और चाइना के लिए ही एहम नहीं है बलके यह सिग्निफिकेंट है पूरी दुनिया के लिए, it is my belief that we need to urgently address the situation on our border so that the abnormality in our bilateral interactions can be put behind us, यह उन्होंने कहा कि यह जो abnormal relations है, यह उन्होंने accept किया, इसको कहा, हाँ, चाइना और इंडिया के भी जो relations है, वो उनको फौरी तोर पर जो है, urgently उनको address करने की ज़रूरत है, और फिर उनका यह कहना था, stable and peaceful relations between इंडिया और चाइना are important for not just our two countries, but the entire region and world, जैसा कि मैंने आपको कहा, उनके सिरफ, अब देखिए कि आप जानते हैं कि लदाख stand-off और गलवान clash जो है, वो दोनों कंट्रीज के बीच कितना बड़ा conflict जो है, कई सालों से यह चल रहा है, और पिछले कुछ अरसे में जो troops हैं दोनों के borders पर, चाइना और इंडिया के borders पर, वो भी काफी ज़्यादा deployment उनकी हो रही है, हतियार लगाए जा रहे हैं, इंडिया की तरफ से कई मरतबा जब ऐसी खबरे आईं, के जनाब उस border पर जो है, हतियार लगाए गए है, वहाँ पर troops की deployment ज्यादा कर दी गई है, पिर चाइना की तरफ से जो है, इस border पर troops ज्यादा हो रही है, इसका क्या मकसद है, क्या है, यह सब चल रहा है, तो ऐसी situation में उनका यह कहना, के जनाब हम जो हैं, वो चाइना के साथ बहुत जरूरी है, दोनों countries के बीच, यह dispute, resolve होना, और इसके बाद चाइना का भी इसके उपर reaction आ गया है, और चाइना ने इसको यह कहा है, कि चाइना भी समझता है, कि इंडिया और चाइना के भी जो यह conflict है, इसको tensions जो है, इनको दूर होना चाहिए, और यह जो dispute है, इसको resolve होना चाहिए, यानि यह कि इसको urgently इसको address करना चाहिए और जो कुछ ये चल रहा है उसके पर उनका भी यह कहना है कि हाँ, इससे ये पता चलता है कि वो तयार है, यानि फौरी तोर पर उनकी तरफ से reaction आना और इसको जो है second करना, ये उनका, उनकी say कि हाँ, ये बिलकुल सही बात है, हमें मिलकर जो है, इसको करना चा देखिए, जो 2025 में या 2026 में, यानि बहुत अंकरीब बड़ी जल्दी जो है, वो कोई बड़ी जंग होने का इमकान है, तो दुनिया में पहले ही दो जंगे चल रही है, आप जानते हैं, हमास और इसराइल, और वो लेकर अब इरान तक की पहुंच रही है, कि इरान भी इस इसराइल पर हमला करने वाला है, और इसी के साथ जो युक्रेयन और रशिया है, तो ये रीजन तो हमेशा सही है, यानि वो रीजन जो पाकिस्तान, चाइना और इंडिया है, वो तमाम तिकोन खास्तों तो उसको कहा जाता है, कि ये बॉयलिंग पॉइंट है, तो इसमें ए इंडिया आगे बढ़ने में, वो कभी भी ये नहीं चाहेगा कि उसकी जंग हो, तो प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मूदी ने ये बात कहकर, असल में, ये भी अपना एक पत्ता खेल लिया है, ये कार्ड खेला है, कि हम नहीं चाहते, जंग, तो अब अगर जंग या कोई ऐ ऐसी सिटूइशन होती है, तो चाइना को कहा जाएगा कि उस वजीर आजम ने तो एक्तदार में आने से पहले ही कह दिया था, कि जनाब हम तो पीस चाहते हैं, तो फिर अगर ये जो कुछ हो रहा है, तो आप इसके जिमेदार आप हैं, यहीं वज़ाए ना, कि इसमें कही एक ऐसे एंगल से हैं, जिसके पर हम कहा रहे हैं, यह एक बहुत तीजबर्दस किसम के उन्होंने इंटर्व्यू दिया है, कि उन्होंने क्यूंके पाकिस्तान को भी पीस का मैसेज दे दिया, और चाइना को भी पीस का मैसेज दे दिया, तो साहर है कि अब इसके बाद अग तो वो यह क्यों चाहेगा कि जंग हो तो यह वज़ा है कि यह जो जंग के आसार नजर आ रहे हैं वो सकता है इस वज़ा से भी उन्होंने जो है यह कहा हो कि नहीं जाहिए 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 आपकमिंग एलेक्शन ज़रा थोड़ा और कुछ पॉइंट्स पर आते हैं मेरी प्रशिश होगी आज के प्रोग्राम में काफी ज़्यादा पॉइंट्स भी आम तक पहुचा सकों इसमें उन्होंने कहा है कि वी हैव एन एक्सिलन्ट ट्रैक रेकर्ड और फुल्फिलिंग आवर प्रॉमिसेज और उन्होंने कहा कि गर्मेंट जो है उसने सबका साथ सबक कि इंडिया कुछ हो चुका है इंडिया इसवक कहां पहुंच चुका है फिर जब डेमोक्रेसी और फ्री प्रेस की भी उन्होंने सवाल किया कि ना बड़ा ये इल्जाम लगाया जाता है यह एकि कृटिटिसाइस किया जाता है के प्रेस को डबाया जा रहा है और अपोजिशन को दबाया जा रहा है तो इसके उपर उन्होंने ये कहा कि जो हम वी आर डिमोक्राइसी उन्होंने कहा कि नोट ओनली बिकॉज आवर कॉंस्टिटूशन सेज कि हम जो हैं वो हमारी जीन्स के अंदर है ये जमूरियत और बलके इंडिया इस बी मदर ऑफ डिमोक्राइसी फिर उन्होंने कहा कि जो लोग ऐसा सोचते हैं उनको खुद उनके जो यानि सोचने का है उसको दोस्तों हिना चाहिए क्योंकि अब ऐसा नहीं है अच्छा फि इस इंफ्रस्ट्रक्चर फिर सारी उन्होंने फैक्ट्स और फिगर्स बताए हैं उसके अंदर के इन लास्ट टैनियर्स नेशनल हाइवेस नेट्वर्क्स इंक्रीज सिक्स्टी परसंट कितने किलोमीटर कितने हजार किलोमीटर से कहां तक पहुँच चुकी है ये सब उन् इसके पर उन्होंने बात की फिर उसके बाद उन्होंने बात की है डिजिटल पेमेंट्स एंड यूपी आई उसके पर बात की कैसे उन्होंने जो है इसी बात की है कि उसके बर आप बिल गेट्स भी बात करते हैं कैसे आपने कर दिक दिखाया हिए यहार चीज़ जो है यह अब इसके आफ्की आप की है तो यह आपने किया कैसे बताएं आपने इसके पर प्रोग्राम कर चुके हैं पेर उन्होंने कहा कि ऑन्ने चलेंज और स जिस तरीके से उन्होंने अपनी women empowerment पे आगे किया है खवातीन को provide 33% reservation for the women in parliament फिर उनका कहना था किस-किस जगा पर, कहां पर सहूलते उनको दी गई है we have opened 285 million bank accounts for poor women और फिर उसके बाद million of women are being benefited due to innovative schemes 15% of all pilots are women, 3% pilot इंडिया में progressive steps लिए गए हैं, उसको 23% in हर चीज़ पर जो जो कुछ हुआ है, भाई, वहां पर तो चांद और चंद्रियान, moon mission और solar machine जो है, उसको head करी उसके background पर सब खवातीन होती हम देख चुके है on China, अच्छा, चाइना पर तो हमने आपको बता दी है quad पे भी उन्होंने काफी गुफ्तगू फरमाई है, quad पे उन्होंने ये कहा है कि जो ये समझा जाता है कि जनाब quad जो है, वो किसी के खिलाफ है, तो quad like-minded countries का एक ऐसा group है, कि जो अपने ऐसे, जो उसकी मकासिद हैं, वो share करता है, जो के पूरी दुनिया के साथ कोई ऐसी चीज़ नहीं है, जो छुपी हुई हो, तो उन्हेंने कहा कि quad जो है, इसको बिल्कुल एक ऐसा group है, जो सिरफ जो countries है, वो जो benefits, जो मफाद देखते हैं, उसमें ऐसा नहीं है, कि किसी भी country के खिलाफ उसमें कोई कुछ किया जाए, और जनाब फिर उसके बाद जो है, जी, on criticism of Jammu and Kashmir स्टेटेस की पर बात की गए, जो उन्होंने का कर्ड डाला है, उन्होंने वो कमाल कर्ड डाला है, वो 20 million, 20, over 21 million purish visited Jammu and Kashmir in 2023, और there has been a significant decline in terror incident, ये उनका कहना था, Jammu and Kashmir पे, राम मंदिर पे उन्होंने बात की, और उस पे उन्होंने का the name of Shri Ram is implanted on our national consciousness and वगएर वगएर इस तरह की चीजें, उन्होंने कितना बड़ा उन्होंने काम कर दिखाया है, on this legacy, तो उन्होंने इसके उपर कहा कि I think it is not my job to think about how I will be remembered, उन्होंने का ये और ना ही ये जो है मुझे बात मुझे motivate करती है, उन्होंने का मेरी motivation ये है, is the impact I could make in the lives of every Indian, जिनके लिए मैं आया हूँ, जिनके लिए मैंने मेरी जो है वो ये है कि मुझे जो है इस तरीके से याद रखा जाए कि मैंने इंडियन के लिए मैं क्या करके गया हूँ, मुदी on leadership, उन्होंने कहा कि जो listening जो है वो एक an important quality है leadership की, and I am God gifted with this quality and I have also cultivated it, another quality that I have is that I am always in the moment, or I am not distracted by phone calls, messages or anything else, when I am doing something, I am 100% involved and engrossed in that task, और इसके लावा नोने बहुत सारी बाते हैं कि अपनी leadership, तो क्यों ना ऐसा करें कि हम दुबारा से एक program जब करेंगे, तो उसके पर कुछ ऐसे इसमें से factors, points जो हमने discuss नहीं किये, और यकीना discuss करेंगे आखर मैं यही कहना चाहूंगी, कि यह interview जैसा कि मैंने कहा, कि एक तो उनकी अपने लिए, बहुत important इसलिए हैं, उन्होंने एक ऐसा master stroke केला है, कि देखिए पूरी दुनिया में, यह जो उन्होंने बाते की हैं, वो तमाम के तमाम बाते जो हैं, उसको कोई भी deny नहीं करेग हम कोई जंकर नहीं नहीं चाहते हैं, हम तो तरकी की बात करने लगे हैं, अंगली एकूमत में भी, और जो दुनिया के लिए है, वो इसलिए important है, खास तरफ पर पाकिस्तान और चाइना के लिए, कि उन्होंने यही कहा है, कि यह disputes हम खत्म करके आगे बढ़ें और peace की तरफ बढ़ें, well and good, well done, बहुत अच्छा यह, मैं समझती हूँ, कि यह अच्छा जेस्टर है, बहुत positive जेस्टर है, पाकिस्तान के लिए, और इसको ऐसे ही लेना चाहिए, और इसके ओपर बड़ा जबर्दस जो है, appreciate, जैसे भी आप करना चाहें, आप जाहर है कि वो तो बहुत मैं से झाहिए